नमस्कार, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ दाल मखनी की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही डिलीशियस होती है और मुझे और मेरे बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद है। तो आइए देखते हैं कि ये बनती कैसे है। तो दाल मखनी बनाने के लिए मैंने Rajma लिया है, जो एक चम्मच है, और ये तीन बड़े चम्मच साबुत उड़द की दाल है, जिसे मैंने एक रात पहले सोक कर लिया था। तो आप इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अब लेते हैं प्रेशर कुकर और उसमें भीगे हुए दालों को अच्छी तरह से डाल देते हैं। तो ये उड़द की दाल मैंने सारी डाल दी है। अब इसी में Rajma को भी डाल देते हैं। अब इसे कुक करने के लिए एक लीटर पानी का यूज़ किया है मैंने। आप दाल की थिकनेस के हिसाब से पानी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें एक छोटा चम्मच नमक डालते हैं और आधा छोटा चम्मच सोडा डालते हैं, जिससे ये अच्छे से गल जाए। अब इसे पाँच छः सीटी के लिए कवर करके रख देते हैं। तो पाँच छः सीटी हो चुकी है और प्रेशर कुकर ठंडा भी हो गया है। तो अब देखते हैं कि ये दाल पक चुकी है कि नहीं। ये देखिए, दाल पूरी तरह से पक गई है। अब आइए इसे एक बॉल में शिफ्ट कर देते हैं। तो दाल को मैंने शिफ्ट कर दिया है। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। तो दाल मखनी बनाने के लिए मैंने एक पैन का यूज़ किया है और चूँकि ये दाल मखनी है इसलिए मैंने इसमें मक्खन का उपयोग किया है। आप इसमें चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं या देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। Butter मेल्ट हो चुका है। अब इसमें Dal Cheeni, Choti Elachi और लौंग का तड़का देते हैं। तो इसको डाल के 30 सेकंड के लिए इसको चलाते रहिए ताकि इसका फ्लेवर मक्खन में अच्छे से आ जाए। अब डालते हैं बारीक कटा हुआ मिर्च, लहसुन और अदरक। इसे भी 30 सेकंड के लगभग कुक कर लीजिए ताकि इसका भी फ्लेवर पूरी तरह से मक्खन में आ जाए। अब इसमें एक प्याज बारीक कटा हुआ लिया है और इसे भी डाल देते हैं और कम से कम एक मिनट के लिए इसे हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेते हैं। प्याज को बराबर चलाते रहिए और फ्लेम को बिल्कुल सिम रखिए ताकि प्याज जले नहीं। ये देखिए, प्याज धीरे-धीरे लाल हो गया है। तो अब इसमें डालते हैं टमाटर की प्यूरी, जिसमें दो टमाटर का यूज़ किया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
तो टमाटर प्याज में अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालते हैं मसाले। तो अब इसमें ऐड करते हैं एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये एक छोटा चम्मच Garam Masala और एक छोटा चम्मच Dhaniya Powder. अब इसमें दो छोटे चम्मच नमक डालना है। एक छोटा चम्मच नमक जब दाल बॉयल कर रहे थे तभी डाला था, इसलिए इसका ध्यान रखिएगा। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे एक दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम ही रखिएगा ताकि मसाले जले नहीं, और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं ताकि अच्छे से ये सारे मसाले टमाटर के साथ मिक्स हो सके। मसालों को खुले ही कुक करना है और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। बराबर इसे चलाते रहिए ताकि ये मसाले नीचे लगे नहीं। तो मसाले पूरी तरह से कुक हो चुके हैं। ये देखिए खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसमें पके हुए दालों को ऐड कर देते हैं। अगर आपको दाल पतली पसंद है तो इसमें आप एक्स्ट्रा पानी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो पानी बॉयल करके ही आपको यूज़ करना है। कच्चे पानी का यूज़ बिल्कुल भी मत करिएगा, नहीं तो टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और दो मिनट के लिए कवर करके फिर इसको कुक कर लेते हैं। तो दाल को पकते हुए दो मिनट का टाइम हो चुका है। ये देखिए दाल पूरी तरह से पक के तैयार हो चुकी है। अब इसमें डालते हैं घर की बनी हुई Fresh Cream. ये देखिए, इसमें आप क्रीम डालिए, इससे इसका टेस्ट दुगना हो जाता है और घर के क्रीम की तो बात ही अलग होती है। ये देखिए, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कलर देखिए कितना प्यारा आया है और खुशबू तो लाजवाब है इसकी। इसको लगातार चलाते रहिएगा ताकि ये नीचे से लगे नहीं। अब इसमें डालते हैं बारीक कटी हुई धनिया, जिससे धनिए का फ्लेवर भी इसमें आ जाए। अब इसमें डालते हैं आधा चम्मच छोटा Hing, जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। क्योंकि ये बहुत गरिष्ठ दाल होती है तो Hing का यूज़ करना ज़रूरी है। तो देखिए दाल बनके पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। अब आइए इसे सर्व करते हैं।
तो अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि ये कैसी बनी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य करिएगा, लाइक एंड शेयर भी करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।